हाँ तो दोस्तों, पेज इंडस्ट्रीज के Q2 के नंबर आ चुके हैं, तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको पेज इंडस्ट्रीज के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पे कंपनी के टोटल रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करेंगे तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 116% से कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स बढ़े हैं और 1084 करोड़ पे ये नंबर निकल कर आया है। तो यहाँ पे पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में कंपनी के रेवेन्यू के नंबर हमें डबल से भी ज़्यादा बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर प्रॉफिट की अगर हम बात करेंगे तो अभी कंपनी को 160 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जबकि पिछले क्वार्टर में कंपनी को सिर्फ 10 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। यानी कि 16 टाइम्स हमें यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे 16 टाइम्स हमें यहाँ पे कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस के जो नंबर्स हैं ये काफी अच्छे हैं। अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस के अगर हम कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स की अगर हम बात करें तो 46% की हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स में ग्रोथ देखने को मिली है। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस का रेवेन्यू का नंबर भी काफी अच्छा है और 45% से कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़कर 160 करोड़ का कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट का नंबर इस क्वार्टर में आया है। देखिए, नेट प्रॉफिट 45% से ग्रो हुआ है, तो ये नंबर काफी अच्छा है। देखिए, ये गलती से मैंने रेवेन्यू लिख दिया, ये यहाँ पे नेट प्रॉफिट है। तो देखा जाए तो ऑल ओवर अगर हम देखेंगे जो कंपनी के नंबर्स हैं ईयर ऑन ईयर और क्वार्टरली बेसिस दोनों ही बेसिस पे ये नंबर्स कंपनी के काफ़ी अच्छे हैं। अब देखिए, लगभग 44,000 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है, 113 का पीई स्टॉक का भी चल रहा है। लेकिन देखिए, जो भी हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो यहाँ पे 16 टाइम्स का जो कंपनी का नेट प्रॉफिट का नंबर बढ़ा है, उसके बाद ये जो पीई का नंबर होगा ये लगभग 80 टाइम्स हो जाएगा। और देखिए, जो पेज इंडस्ट्रीज की जो जॉकी की जो ब्रांड वैल्यू है तो उसके हिसाब से देखा जाए तो ये जो इसका जो वैल्यूएशन है ये लगभग इतना ही रहने वाला है। और हाँ, शेयर होल्डर्स के लिए एक अच्छी न्यूज भी है क्योंकि कंपनी ने 150 रुपीज़ का डिविडेंड डिक्लेयर किया है। यानी कि अगर आपके पास 10 शेयर है तो आपको यहाँ पे लगभग 1500 रुपये का डिविडेंड मिलेगा। अब ये देखिए, पिछले 4 ईयर्स से अगर हम पिछले 4 फाइनेंशियल ईयर्स से अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे लगातार कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स बढ़ रहे हैं कि पिछले साल कंपनी के थोड़े से रेवेन्यू के नंबर्स कम हुए थे। और प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम बात करेंगे, पिछले 2 साल से थोड़े हमें यहाँ पे इश्यूज देखने को मिले हैं, लेकिन जो हमें यहाँ पे 45% की यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी जो ग्रोथ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो 45% से यहाँ पे जो कंपनी का नेट प्रॉफिट का नंबर बढ़ा है, ये मेरे ख्याल से बहुत ही बढ़िया है। और ये दिखाता है कि वापस से जो नंबर है वो वापस से प्री कोविड लेवल पे हमें आते हुए नजर आ रहे हैं।
अब देखिए लगभग 39,700 रुपीज़ पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है और लगभग 40,300 का इसका ऑल टाइम हाई है, यानी कि 1 से 2% अपने ऑल टाइम हाई से अभी ये आपको करेक्शन पे मिल रहा है। देखिए पेज इंडस्ट्रीज के अंदर अगर आपने इन्वेस्ट करना है तो आप एक conservative to moderate kind of investor अगर आप है तो ही आपने इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि कंसिस्टेंसी point of view से मुझे यहाँ पे कोई भी इश्यू नजर नहीं आते हैं। लेकिन अगर आपको कुछ अल्फा रिटर्न्स अगर जनरेट करने तो मेरे ख्याल से ये स्टॉक को आपको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे अगर देखा जाए तो कुछ पिछले कुछ साल के अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ की अगर हम बात करेंगे तो इतनी कुछ ज़्यादा में प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ होती हुई, मतलब प्रॉफिट इतने अच्छे तरीके से ग्रो नहीं हुआ है। अगर हम इन परसेंटेज टर्म्स में अगर हम बात करें तो मुझे लगता है कि एक 10 से 12% काइंड ऑफ रिटर्न्स आपने यहाँ पे एक्सपेक्ट करने चाहिए। उससे ज़्यादा अगर आपकी एक्सपेक्टेशन है तो मेरे ख्याल से आपने यहाँ इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर शॉर्ट टर्म की अगर हम बात करेंगे तो नंबर्स अच्छे हैं, मुझे लगता है लगभग 41,000 तक ये स्टॉक शॉर्ट टर्म में जा सकता है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि आपको पेज इंडस्ट्रीज के Q2 के नंबर्स के बारे में सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.